Hey guys, welcome to Success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप सभी कैंडिडेट के लिए एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट की तरफ से परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी रिलीज की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. Vacancy निकाली गई है NPCIL की तरफ से, यानी कि Nuclear Power Corporation of India Limited की तरफ से बेहतरीन अपॉर्चुनिटी स्टाइपेंडरी ट्रेनी और मेंटेनर की पोस्ट पर सरकारी नौकरी की वैकेंसीज को अपडेट कर दी गई है, जो कि ऑल इंडिया के मेल फीमेल सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मौका मत छोड़ना गाइस, क्योंकि NPCIL ने आपको दोबारा फिर से मौका आपको दिया है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। एक बेहतरीन सरकारी नौकरी है, क्योंकि परमाणु ऊर्जा विभाग का दूसरा सबसे बड़ा पावर प्लांट है। अब जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे आईटीआई हो, डिप्लोमा हो, डिग्री हो, बी बीटेक, सारे स्टूडेंट कमेंट करके एक चीज़ मुझे बताएं कि परमाणु ऊर्जा विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर में कितने पावर प्लांट आते हैं। देखते हैं कितने स्टूडेंट तैयारी करते हैं सरकारी नौकरी की, जल्दी से कमेंट करके बताइए। चलिए चलते हैं नोटिफिकेशंस की ओर, कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, eligibility condition, selection process, application process वगैरह आपकी क्या होगा, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। अप्लाई कैसे करना है, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन है, ट्रेड कौन सा रहने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर आप अभी तक Success dilip को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं। जितने भी स्टूडेंट हैं, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ये जो वैकेंसी है जो अपडेट की गई है रिक्रूटमेंट को, यानी कि एक रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, मैं आपको बता दूं, ये आपकी वैकेंसी चौदह दिसंबर 2023 को, दो हज़ार तेईस को, जिसकी लास्ट डेट थी 5 जनवरी 2024 फॉर्म फिलअप करने की, जहां पर स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग की, टेक्नीशियन बी की स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग या फिर scientific assistant group B and कुछ मेंटेनर लेवल की पोस्ट थी। इसकी रिक्रूटमेंट लास्ट डेट थी 5 जनवरी 2024 और इसके बाद कभी भी डेट एक्शन नहीं हुई। लेकिन अचानक से क्या किया गया है, इसकी वैकेंसीज को दोबारा से रीओपन की गई है, यानी कि यही टोटल फॉर्म है आपकी जो वैकेंसीज निकाली गई थी, सेम नोटिफिकेशन को दोबारा से रीओपन किया गया है। सबसे पहले रीओपन नोटिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस, ये वो Official Notification है जो फॉर्म को दोबारा से रीओपन की गई है, जिसकी लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने के लिए 2 मार्च 2024, यानी आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम फिर से मिला अप्लाई करने के लिए। अब बहुत सारे कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शन जो उसमें था उसको चीज़ें को हटा दिया गया। अब क्या हटाया गया है, सबसे पहले नोटिफिकेशन ध्यान से देखो, एडवर्टाइजमेंट वही है, advertisement number 3 M P S H R M two thousand twenty three, same notification है जो कि आपको यहाँ पर बताई जाएगी, जिसको आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं। ये मेंटेनर की stipendiary trainee technician B category 2 की जो मेंटेनर लेवल की पोस्ट है उसकी वैकेंसीज की अपडेट की गई है। Total number of vacancy 23। अब चलिए चलते हैं दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस में जो नोटिफिकेशन आई थी।
तो गाइस ये वही नोटिफिकेशन है जो कि मैंने आपको बताई। एनपीसीएल देख सकते हैं, M P S zero two H R M two thousand twenty three, वहाँ पर जीरो थ्री पहले लगा था नंबर थ्री में, यहाँ पे एम पी एस में लगा है। सेम वही नोटिफिकेशन है, पाँच जनवरी दो हज़ार चौबीस तक इसकी लास्ट डेट थी अप्लाई करने के लिए, और यही वैकेंसीज को जो कर अपडेट किया गया है। टोटल 23 वैकेंसीज को अपडेट किया गया है, टेक्नीशियन भी और स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग को। अगर आप ये नोटिफिकेशन नहीं देखें तो आपको समझ नहीं आने वाला है, इसलिए सबसे पहले मैं आपको यही नोटिफिकेशन दिखाऊंगा। यहाँ पर भी मेंशन है, देखो मद्रास पावर परमाणु बिजली घर से वैकेंसी निकाली गई थी, यानी कि मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन की तरफ से। रिक्रूटमेंट ध्यान को देखना, करंट वैकेंसी, बैकलॉग वैकेंसी, यही टोटल वैकेंसीज थी। यहाँ पर सब कुछ मैं बात करूँ अलग अलग बेस पे, तो सबसे पहले जो रिक्रूटमेंट निकाली गई थी यहाँ पर कैटेगरी वाइज, यही वैकेंसी आपका स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग की यही रिक्रूटमेंट है, जहाँ पर plant operator, fitter, instrumentation, electronic mechanic, electrician के लिए प्लम्बर, वेल्डर और कारपेंटर, ये टोटल नंबर ऑफ पोस्ट थी इकतीस। लेकिन अभी जो वैकेंसीज के बारे में बता रहा हूँ वो टोटल तेईस वैकेंसीज को दोबारा से रीओपन किया गया, ये नहीं कि सारी वैकेंसीज को रीओपन कर दिया गया है। फिर वैकेंसी थी स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी टू, ये होता है डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए, तो फिजिक्स की रिक्रूटमेंट थी, मैकेनिकल के लिए ब्रांच के लिए रिक्रूटमेंट था, इलेक्ट्रिकल के लिए था और इंस्ट्रूमेंट इलेक्ट्रॉनिक के लिए, टोटल सत्रह पोस्ट था। उसके बाद वैकेंसी था साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए जो सेफ्टी सुपरवाइजर में, देन आपका वैकेंसी असिस्टेंट ग्रेड वन में रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, अलग अलग एच आर एंड फाइनेंशियल में वैकेंसी थी। अब वापस आते हैं ये न्यू नोटिफिकेशन में जो अभी अपडेट की गई है, इसमें क्या मेंशन किया गया है। देखिए वो वैकेंसी जो भी निकाली गई थी उसमें टेंथ पास के कैंडिडेट वही अप्लाई कर सकते हैं। First of all ITI candidate apply कर सकते हैं, बट टेंथ पास जो होना चाहिए, क्योंकि टेंथ पास प्लस आईटीआई, उसमें जो पासिंग मार्क्स था फिफ्टी परसेंट था, यानी कि फिफ्टी परसेंट अगर आपका कम मार्क्स है फिफ्टी परसेंट से तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अब इसको अपडेट कर दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या क्या बताया गया है कि उपयुक्त विज्ञापन संदर्भ में यह निर्णय लिया गया कि जहां भी किसी भी पद पर भर्ती के लिए दसवीं कक्षा में अनिवार्य योग्यता में अंकों का एक निश्चित प्रतिशत निर्धारित किया गया है, वह वर्ष 2021 में दसवीं कक्षा उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों पर लागू नहीं होगा। और यहाँ कोविड नाइन्टीन महामारी के केंद्र सरकार या राज्य सरकार प्राधिकरण द्वारा जारी किए किसी विशेष आदेश के अनुसार अंक और प्रतिशत दिए बिना उन्हें पास घोषित कर दिया गया है। यानी कि लाखों ऐसे कैंडिडेट थे, आपको पता है 2021 में जब कोविड आया था तो उसमें हर एक कैंडिडेट को टेंथ पास को ऐसे ही पास कर दिया गया था। 2019 में भी पास किया था, 2021 में भी इस तरह से पास आउट कर दिया गया था। अब जितने भी कैंडिडेट थे कि उनको मार्क्स तो मिले नहीं थे, कुछ भी मार्क्स नहीं, उनको पास कर दिया गया था, मात्र तैंतीस मार्क्स, तैंतीस तरह करके तैंतीस परसेंट में पास होता है ना, तो इस तरह करके पास आउट कर दिया गया था, तो वो बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते थे। तो इसी को लेकर वैकेंसीज को दोबारा से रीओपन किया गया है। इसको लेकर दसवीं कक्षा निर्धारित अनिवार्य योग्यता है केवल केवल उपरोक्त विद्यार्थियों के लिए प्रदान किया गया है। हालांकि आयु सीमा सहित पात्रता शर्तों की गणना के लिए कट ऑफ तिथि पाँच जनवरी 2024 होगी। यानी कि जो भी तिथि पहले थी सब कुछ वही नियम लागू होगा, बट जो टेंथ पास वालों के लिए जो टेंथ जो आपका 2021 में पास आउट है और 50 परसेंट से कम मार्क्स है या फिर जो भी मार्क्स है आपका, अब वो कोई भी मैटर नहीं करेगी, आप आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और जिसकी फॉर्म है आप देख सकते हैं, वर्ष 2021 में दसवीं कक्षा उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों को आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि और जहां कोविड 19 महामारी के कारण उन्हें केंद्र या राज्य सरकार जो भी अन्य तक से पास किया गया था, नीचे उल्लेखित पद के लिए 2 मार्च 2024 है। यानी कि ये फॉर्म जो है अप्लाई करने की अब लास्ट डेट हो चुकी है 2 मार्च 2024। लेकिन सारे कैंडिडेट के लिए नहीं, अगर आपने फॉर्म फिलअप कर लिया तो दैट्स गुड, आपको कुछ भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। अदरवाइज जो टेंथ क्लास के बच्चे हैं जो 2021 में पास आउट कोविड के कारण किसी तरह से अप्लाई नहीं कर पाए थे, उन लोगों को दोबारा से फ्रेश अपॉर्चुनिटी मिली है अप्लाई करने के लिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी देखो किसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यही वैकेंसी टोटल नंबर है 23, जो S T T M category two जो I T I student के लिए थे, सिर्फ उसी के लिए ओपन की गई है स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग के लिए। ट्रेड कौन सा, फिटर। फिटर की टोटल वैकेंसी आठ थी। इन इंस्ट्रूमेंशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए टोटल पोस्ट छः थी। फिर इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसीज यहाँ पर पाँच है, प्लम्बर के लिए दो है, वेल्डर के लिए एक है और कारपेंटर के लिए एक है। तो यही रिक्रूटमेंट पोस्ट को दोबारा से रीओपन की गई है, जिसकी उम्र सीमा 18 से 24 साल रखी गई है। बाकी बात एज रिलैक्सेशन सभी कैंडिडेट को मिलेगी यहाँ पर, जो सिमिलर गवर्नमेंट के हिसाब से मिलती है। अब भैया ये है आपका आवेदन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म, इस तरह से आपको फिलअप करनी है। एप्लीकेशन नंबर आप देख सकते हैं, जो एप्लीकेशन नंबर यानी कि आपका जो भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई किए हैं, काफ़ी सारे कैंडिडेट नहीं किया होगा, एप्लीकेशन नंबर आपको आवेदन नंबर जो है आपको फिलअप करनी होगी। एडवर्टाइजमेंट ये कॉरेजेंडम है, शुद्धि पत्र, इसको आपको दोबारा से शुद्धि करना होगा। Kindly read the advertisement the NPCIL portal. जो आपका ऑफिशियल NPCIL का वो जो वैकेंसी जब आई थी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट, वो आपको रीड कर सकते हैं। यही वैकेंसीज है, आपको अपने स्टेप बाय स्टेप आपको कोई इस पर फिलअप करना है। सारे कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, ध्यान रखना, मैं फिर से बोल रहा हूँ, इसमें वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे जिनका टेंथ में मार्क्स कम था और वो अप्लाई कर चुके हैं फॉर्म। अब ये नहीं कि दोबारा से फॉर्म आपको अप्लाई लिंक मिलेगा, जो कैंडिडेट अप्लाई कर चुके हैं टेंथ में मार्क्स कम होने के बावजूद, तो ये शुद्धि पत्र है, इसको कॉरेजेंडम आपको जारी किया गया है, ये आपको कॉरेजेंडम भेजनी है और इसकी लास्ट डेट रखी गई है दो मार्च 2024। आपको ये ऑफलाइन फॉर्म है, ऑफलाइन आपको भेजनी होगी ये शुद्धि पत्र, यानी टोटली साइन वन करके और जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं यहाँ पर सारे चीज़ें आपको जो अटैच करनी होगी और फिर से आपको यहाँ पर सेंड करनी होगी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। एप्लीकेशन फ़ी लगेगा, सब कुछ लगेगा, देख सकते हैं सौ रुपये सभी कैंडिडेट के लिए। तो दोबारा से रीओपन सिर्फ वही कैंडिडेट के लिए किया गया है जो टेंथ पास कम मार्क्स होने के बावजूद वो अप्लाई नहीं कर पाए थे। भेजनी कहाँ है, तो यही आपका ऑफिशियल टोटल एड्रेस है, इसी पे आपको सेंड करनी है। ओके गाइस, तो होपफुली गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए। काफ़ी सारे कैंडिडेट अप्लाई करने से वंचित रह गए थे, वो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ होगा, कट ऑफ अब बढ़ जाएगा, जो पहले था उससे ज़्यादा फॉर्म अप्लाई होंगे यहाँ पे। खैर जैसे भी हो, जो कैंडिडेट एलिजिबल नहीं हुए थे एलिजिबल हो चुके हैं। कुछ डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं गाइस। वीडियो यूजफुल लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।